अगर आप गाड़ी लेकर सड़कों पर निकल रहे हैं तो साधान हो चाहिए क्योंकि अब याता याद के नियम बदल चुके हैं नया मोटर बहन संचोधन विदहक एक सितंबर से लागू होने के साथ ही दिल्ली से सटे हर्याना में गुरुग्राम पुलिस हासी सख नजर आ रही है मंगलवाट देर रात ट्राफिक पुलिस ने न्यू कॉलनी मोट के पास ओवा लोड ट्राक्टर ट्रॉली के चालक को 69,000 का चालान थमा दिया क्यों कटा ट्राक्टर ट्रॉली का 69,000 का चालान चालक लाइसेंस आर्सी फिटनेस प्रमान पत्र नहीं मिला इंसरेल्स खतरनाग समान रखने और खतरनाग ड्राइविंग का आरोप ट्राफिक नियम का पालन नहीं करना, रेड लाइट जम करना वहन को हाइप बीम में चलाने के आरोप में कटा चला हाला कि बुद्वार दोपहर को चालक ने कल दस्तावेज लिखा दिये उसके बाद अब उसे 13,000 का ही भुपतान करना पड़ेगा जो नई नियम लागू हुए हैं, उनके अनुरूप चलान किये जा रहे और जैसा कि आपने बताया कि एक चलान आज 25,000 का कलिया परसों 24,23,000 का ये जो किये गए हैं तो ये जो चलान किये गए हैं ये ने मानुसार बाटर वहिकल एक्ट के जो प्रोविजन से उनके मताबिक किये गए हैं और जो चलान किये गए हैं इसमें जो डॉकुमेंट्स जो ओनर है जिसका चलान कटा है अगर वो बाद में पेस कर देता है उसके ओरिजनल डॉकुमेंट्स तो उसके फाइन से डेडेक्ट हो जाते हैं वहीं एसीपी ख्राइंग के माने तो हजारों रुपई के चालान से लोगों को डेनने की जरूरत नहीं है ट्राफिक नियम का पालन करें और वाहनों के कागजा साथ में लेकर चलने की अपील की है मेरी सबी जो लोग हैं उनसे प्राथना और एक संदेश भी है कि वो फाइन या इस तरहें की अपवाओं पर ने जाएं बलकि जो बाटर वहिकल एक्ट के जो नियम बनाए गए हैं वो पब्लिक इंटरेस्ट में ही हैं उनके पालना करें उनके पालना आवशक है इसमें जो आदमी अपने सबी जो ये नियम हैं उनकी पालना करते हुए रोड पर गाड़ी चलाते हैं उनको किसी भी परकार का इसमें कोई संकोच नहीं होना चाहिए गुरुग्राम पुलिस की तरफ से साफ कर दिया गया है कि ट्राफिक में हमों का उनलंगहन करने वालों को अब बख्षा नहीं जाएगा मोटर वहिकल आक्ट में बदलाव के बाद लोगों में जहां एक तरफ डर का महौल है तो वहीं दूसरी तरफ पुलिस लोगों से ट्राफिक नियमों का पालन करने की अपील कर रही है जिससे की आने वाले दिनों में ट्राफिक विवस्था दुरुस्त नज़र आए R9 TV के लिए गुरु ग्राम से मोहत कुमार नवीन की रिपोर्ट